हूं। आप भी देखते रहिए, कुछ मिस होगा तो बताइएगा। ultratech cement, इसका कमीशनिंग का अपडेट आया है। इसने दो नई ग्रीनफील्ड कैपेसिटीज कमीशन करी हैं 5.4 मिलियन टन्स पर एनम की छत्तीसगढ़ और तमिलनाडु में। इस कंपनी की कुल कैपेसिटी अब 151.6 मिलियन टन्स पर एनम है। इसने अपनी रिलीज में मेंशन करा है 151.6 मिलियन टन्स पर एनम को पर्सपेक्टिव में रखा है। यूएस की पूरी सीमेंट कैपेसिटी का 150 परसेंट और यूरोप की, पूरे यूरोप की सीमेंट कैपेसिटी का 80 परसेंट अब हमारे पास है। ये साइज हो चुका है।
इतनी बड़ी कंपनी हुई।
ये है ultratech cement. दूसरा ऐसे ही रैमको सीमेंट का अपडेट आया कि इन्होंने अपनी line two commercial production commence कर दिया है, 0.9 मिलियन टन्स पर एनम की क्षमता ऐड कर दी है। दोनों कंपनी वैसे कल सीमेंट रडार पे थे, ये सब Stocks वैसे ही कल कुछ अपडेट्स आ रहे थे प्राइस वाइज को लेकर, तो ये सब हरकत में थे, पर ये कमीशनिंग अपडेट शाम को आए। जी एंटरटेनमेंट एंटरप्राइजेस, इस कंपनी के एमडी और सीईओ पुनीत गोयनका साहब ने, ये कंपनी ने अनाउंस करा है कि उन्होंने डिसीजन लिया है कि वो 20 परसेंट अपने रेम्यूनरेशन में रिडक्शन लेंगे। भाई लार्जर स्ट्रैटेजिक और फ्रूगल अप्रोच जो ऑर्गेनाइजेशन का है उसके साथ साथ वो ऐसा कर रहे हैं। लास्ट ईयर वैसे उनका रेम्यूनरेशन था 35 करोड़ रुपए का, तो कट लेंगे थोड़ा सा। शैले होटल्स जो क्यूआईपी इशुएंस हुआ था उसका प्राइस तय कर दिया है seven ninety two rupees per share. Stock खड़ा है 877, 878 पे, यानी कि नौ दस परसेंट के डिस्काउंट पे। श्रीराम प्रॉपर्टीज चेन्नई के आईटी डिपार्टमेंट से 446 करोड़ रुपीस की पेनल्टी आई है। कंटेस्ट किया जाएगा, लेकिन एक ओवरहैंग सा हो गया। एक रिजल्ट आने थे कल, गोपाल स्नैक्स, वो गुजरात वाला, आय साल दर साल एक परसेंट बढ़ी, मुनाफा 45 परसेंट घट गया। और ऐसा नहीं कि टैक्स वाकर रिलेटेड एडजस्टमेंट्स होगा, पीबीटी भी 44 परसेंट घटा है, तो ऑपरेशनली चैलेंजिंग क्वार्टर रहा है।
गाठिया फाफड़ा नहीं बिक रहा है क्या?
ये घाटिया फाफड़ा बता रहा हूं, नहीं बिक रहा है। और मार्जिन हैं वेस्टर्न स्नैक्स में, जिसमें आप धीरे धीरे पकड़ बढ़ाएंगे तो बढ़ाएंगे, जब बढ़ाएंगे।
इसमें कंपटीशन ही बहुत है।
इसमें बहुत, इसमें अनऑर्गेनाइज कंपटीशन बहुत है।
लोकल लोकल प्लेयर बहुत है फाफड़ा बनाने वाले।
चिप्स का तो आज भी मजा मुझे उसी का, वो जैसे वो केरला वाला कौन सा है वो सेटअप, नाम नाम भूल गया उसके चिप्स।
केरला वाला कौन सा?
नहीं नहीं, डायरेक्टर साहब भी अपने तुक्के मार रहे हैं। खैर, आशियाना हाउसिंग अगला स्टॉक। सुबह सुबह पता नहीं क्या नमकीन नमकीन याद दिला दिया आपने।
चाय पिलवाएं?
हाँ, चाय पिलवा।
ओके।
इन्होंने कहा है कि गुरुग्राम में इनका आशियाना अमारा है, उसका फेज थ्री 224 यूनिट्स पूरे बुकिंग में कन्वर्ट हो गए, 440 करोड़ रुपए की सेल्स वैल्यू रियलाइज कर ली है। धनलक्ष्मी बैंक, इसके क्वार्टर फोर के अपडेट्स आए, बहुत फीके फीके से लग रहे हैं। क्यू ऑन क्यू देखना चाहिए है ना हमेशा बैंक्स को, हेडलाइन नंबर्स को छोड़ के। टोटल बिजनेस बिल्कुल फ्लैट, 0.05% का इंप्रूवमेंट। टोटल डिपॉजिट्स आधा परसेंट क्यू ऑन क्यू गिर गए। ग्रॉस एडवांसेस एक परसेंट भी नहीं बढ़े क्यू ऑन क्यू, बस गोल्ड लोन्स में इंप्रूवमेंट है छह परसेंट के आसपास। सोना बीएलडब्ल्यू प्रिसीजन फोर्जिंग, जिसे कई लोग सोना कॉमस्टार कहते हैं, ये जो सरकार की पीएलआई स्कीम्स हैं उसका एक और सर्टिफिकेशन इनको मिलता हुआ मिनिस्ट्री ऑफ हैवी इंडस्ट्रीज से, तो अच्छी खबर। अनुपम रसायन ने कहा कि जापान की एक मल्टीनेशनल के साथ हमने एलओआई, लेटर ऑफ इंटेंट यानी कि करार करा है, अगले सात सालों के लिए दो एडवांस इंटरमीडियरीज सप्लाई करेंगे, जिसकी कुल वैल्यू है 90 मिलियन डॉलर्स, यानी कि इंडियन करेंसी में करीब 743 करोड़ रुपीस अगले सात सालों में इनके पास आएंगे, ये धंधा कराए। सप्लाई इसी एफ वाई ट्वेंटी फाइव से कमेंस हो जाएगी। गोकुलदास एक्सपोर्ट्स में कल एक लार्ज ट्रेड हुआ। गवर्नमेंट पेंशन फंड ग्लोबल ने ऑलमोस्ट साढ़े तीन लाख शेयर्स बेच दिए। मॉइल और नालको दोनों ने फाइनेंशियल ईयर एफ वाई ट्वेंटी फोर के अपने बिजनेस अपडेट शेयर करें। दोनों भाई कह रहे हैं बिक्री और प्रोडक्शन रिकॉर्ड उच्चतम स्तरों पर। पर होता ही ऐसा यार, साल दर साल एक्सपेक्ट तो करोगे इंप्रूव होता रहे होता रहे, तो जो रिकॉर्ड्स आ रहे हैं उसको ज्यादा ठीक है, अच्छा है, लेकिन मॉइल का तो वाकई अच्छा है। प्रोडक्शन में पैंतीस परसेंट, सेल्स में तीस परसेंट का साल दर साल इंप्रूवमेंट। जेएसडब्ल्यू एनर्जी, कल इसका क्यूआईपी खुल गया है, फ्लोर प्राइस तय करी गई है पांच सौ दस रुपए नौ पैसे। ये सारे Stocks रखिएगा रडार पे, कुछ और स्टॉक रडार पे आएंगे जब मैं ब्रेक के उस पार इवेंट्स कैलेंडर लेके लौटूंगा। तो इवेंट्स कैलेंडर और कमोडिटी स्ट्रेटजी के लिए जुड़े रहिए, ब्रेक के उस पार उस पर चर्चा।
बता दें कि मनी कंट्रोल पर दिए गए विचार एक्सपर्ट्स के अपने निजी विचार होते हैं। वेबसाइट या मैनेजमेंट इसके लिए उत्तरदायी नहीं है। यूजर्स को मनी कंट्रोल की सलाह है कि कोई भी निवेश निर्णय लेने से पहले सर्टिफाइड एक्सपर्ट की सलाह लें।